Hello friends, welcome to my channel. Please subscribe to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत सिंपल और इजी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सुबह हो या शाम, अगर आपको हल्के फुल्के नाश्ते करने का मन कर रहा है या फिर आपको रात को खाना खाने का मन नहीं कर रहा है तो इस तरह से कुछ हल्का फुल्का और Healthy nashta बनाकर खाइएगा। इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया हुआ है गेहूँ का आटा और उसमें मैंने ऐड किया हुआ है हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। ये बहुत हेल्दी रेसिपी आप बच्चों को इस तरह से खिला सकते हो और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इसमें मैंने अभी ऐड कर दिया है सॉल्ट। अब उसके बाद मैं इसे अच्छे से हाथों से मिक्स करके ले रही हूँ मसाले को। आप डिनर टाइम पे इसे बना सकते हो। तो मैंने भी इसे डिनर टाइम पे ही बनाया था क्योंकि राइस वगैरह डिनर पे खाने में बहुत हैवी लगता है। तो इस तरह से कुछ हल्का बनाकर खाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। और नॉर्मल रोज़ का रोटी सब्जी खाने में इतना मज़ा नहीं आता है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करके एक अच्छे से बैटर बना कर लेना है। तो मैं इसी तरह से हाथों से ही इस तरह से अच्छे से बैटर बनाकर ले लूँगी। तो यहाँ पर मैंने कर दिया है थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इस तरह से, थोड़ा वाटर ही रहेगा ये। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आलू। एक मैंने आलू लिया हुआ है जिसे मैंने हल्का सा बॉईल करके अच्छे से मैश करके या फिर इस तरह से घिस के लिया हुआ है, उसे ऐड कर रही हूँ। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी गाजर और फिर ऐड करूँगी ऑनियन और उसके साथ मैं ऐड करूँगी टमाटर। आप इसमें जो सब्जी चाहे वो ऐड कर सकते हो। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी मटर। इन सबको मैंने अच्छे से ऐड कर दिया। आप इसमें बीन्स ऐड कर सकते हो या फिर और कुछ भी सब्जी आप ऐड कर सकते हो जो आपको पसंद होगा। और इसमें मैंने ऐड कर दिया है करी लीव्स और ग्रीन चिली और उसके बाद ऐड किया है धनिया पत्ता ढेर सारा। धनिया पत्ता ऐड करने से बहुत ही अच्छा लगता है, फ्रेशनेस आता है, तो इसलिए मैंने धनिया पत्ता भी ऐड कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे वेजिटेबल्स के साथ। और ये झटपट रेसिपी भी है, बहुत जल्दी बन जाता है। अगर बच्चे को कभी बहुत जल्दी से भूख लग जाता है तो कभी भी आप इस रेसिपी को बना सकते हो और गरम-गरम बच्चे को खिला सकते हो। तो इस तरह से मैंने बहुत अच्छे से मिक्स करके ले लिया है वेजिटेबल्स और इस तरह से बाकी सारे मसाला को।
अगर बच्चे हैं ग्रीन चिली नहीं खाते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अब मैंने क्या किया, एक तवे को रखा हुआ है, उसमें थोड़ा सा मैं ऑयल ऐड कर दूँगी। आप चाहे तो जैसे डोसा बनाते हो, ये बैटर को थोड़ा और पतला करके डोसा जैसे बनाते हो वैसे ही बना सकते हो। बहुत इजीली बन जाता है, बनाने में कुछ मुश्किल नहीं है। इसके बाद मैंने तवे में ऑयल गर्म होने के लिए रखा है। ऑयल गर्म होते ही ये जो अपना बैटर है उसे मैं ऐड कर दूँगी। उसे इस तरह से डाल के हल्का सा फैला दूँगी। आपको जो शेप चाहे आप दे सकते हो या फिर आपको पतला मोटा जैसे आपको बनाना है वैसे बना सकते हो। मैंने ऐसे सब्जियां डाला है जो पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जैसे मटर भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता पकने में, और वह आलू जो लिया है वो हल्का बॉईल करके लिया हुआ था तो ज़्यादा टाइम तो नहीं लगेगा। अगर आप कोई और सब्जी ले रहे हो, बीन्स, फ्लावर या कुछ भी, तो उसे छोटे पीसेस में कट करके ले लीजिएगा, अच्छे से पक जाएगा। इसे मैं दो से तीन मिनट तक इस तरह से कवर करके रख दूँगी। इसके बाद इस तरह से निकाल दूँगी। आप यहाँ पे देख सकते हो, दिखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अब मैं इसे टर्न कर लूँगी। ये बहुत आसानी से निकल जाता है। इस तरह से मैं टर्न करके दूसरे साइड भी बहुत अच्छे से पका लूँगी। आप चाहे तो थोड़ा सा इसे और ढक के रख सकते हो या फिर लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक पका सकते हो। अब ये मैंने दूसरी साइड भी बहुत अच्छे से आ, पका कर ले लिया है। इसे आप मसाला रोटी कह सकते हो, जो नाम चाहे आप दे सकते हो। इसे मैं अभी अच्छे से हो गया है तो इसे सर्व करने के लिए निकाल रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत खूबसूरत लग रहा है। इसे आप बच्चे को दे रहे हो तो टोमेटो केचप के साथ या फिर सेजवान चटनी के साथ दे सकते हो। बहुत ही अच्छा बना हुआ है और बहुत टेस्टी बना हुआ है ये। प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। आप बाहर से कुछ खाने से बेटर है घर पे इस तरह से बहुत हेल्दी सा चीज़ बना सकते हो। अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा है तो आप ऑयल भी बिना ऑयल का बना सकते हो, या फिर वैसे भी ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये जल्दी से निकल जाता है। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।